नमस्कार, India Speaks Daily में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मिंटू झा। aam aadmi party के राज्यसभा सांसद sanjay singh के घर बुधवार सुबह सात बजे ईडी की टीम पहुंची। यह छापेमारी sanjay singh के दिल्ली वाले घर में हो रही है। बताया जा रहा है करीब सात से आठ अधिकारी आबकारी नीति केस के सिलसिले में छानबीन कर रहे हैं। आबकारी नीति केस की चार्जशीट में sanjay singh का नाम भी है। आप सांसद sanjay singh के आवास पर ईडी की छापेमारी पर उनके पिता का कहना है, विभाग अपना काम कर रहा है, हम उनका सहयोग करेंगे। मैं उस समय का इंतजार करूंगा जब उनको क्लियरेंस मिल जाएगी। इससे पहले 24 मई को इसी केस में sanjay singh के करीबियों के यहां ईडी ने छापा मारा था। तब sanjay singh ने कहा था, मैंने ईडी की फर्जी जांच को पूरे देश के सामने उजागर किया। आज मेरे सहयोगियों अजीत त्यागी और सर्वेश मिश्रा के घर ईडी ने छापा मारा है। सर्वेश के पिता कैंसर से पीड़ित हैं। ये जुर्म की इंतहा है, चाहे जितना जुर्म करो लड़ाई जारी रहेगी। sanjay singh के घर ईडी की छापेमारी को लेकर aam aadmi party ने कहा, sanjay singh अडानी के मुद्दे पर लगातार सवाल उठाते रहे हैं और इसी वजह से उनके आवास पर छापेमारी की जा रही है। केंद्रीय एजेंसियों को पहले भी कुछ नहीं मिला और आज भी कुछ नहीं मिलेगा। वहीं आप प्रवक्ता रीना गुप्ता ने कहा, सबसे पहले उन्होंने कल कुछ पत्रकारों के आवास पर छापेमारी की और आज sanjay singh के आवास पर भी छापेमारी की गई है। इसी साल जनवरी में ईडी ने अपनी चार्जशीट में sanjay singh का नाम जोड़ा था। इसको लेकर sanjay singh ने काफ़ी हंगामा मचाया था। दरअसल मई में sanjay singh ने दावा किया कि ईडी ने उनका नाम गलती से जोड़ दिया है, जिस पर ईडी ने जवाब दिया है कि हमारी चार्जशीट में sanjay singh का नाम चार जगह लिखा गया है, इनमें से तीन जगह का नाम सही लिखा गया है, सिर्फ एक जगह टाइपिंग की गलती हो गई थी। जिसके बाद ईडी ने sanjay singh को मीडिया में बयानबाजी न करने की सलाह दी थी, क्योंकि मामला कोर्ट में लंबित है। अब आपको बताते हैं कि sanjay singh पर आखिर आरोप क्या है। दरअसल ईडी के चार्जशीट में sanjay singh पर बेरासी लाख रुपए का चंदा लेने का जिक्र है। इसको लेकर ही ईडी बुधवार को उनके घर पहुंची और उनसे पूछताछ कर रही है। दिल्ली शराब नीति केस में ईडी की दूसरी सप्लीमेंट्री चार्जशीट दो मई को जारी की गई थी, जिसमें aam aadmi party के राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा का भी नाम सामने आया था। हालांकि उन्हें आरोपी नहीं बनाया गया है। आपको याद होगा कि शराब नीति घोटाले में aam aadmi party के कई नेता ईडी और सीबीआई के रडार पर हैं। तो आइए जानते हैं क्या है शराब नीति घोटाला। दिल्ली में पुरानी नीति के तहत एल वन और L ten licence retail vendor को दिया जाता था। इसमें एल वन दुकानें डीडीए के approved market, local shopping centre, convenient shopping centre, district centre और कम्युनिटी सेंटर में चला करती थी। दिल्ली में 17 नवंबर 2021 को शराब के लिए नई आबकारी नीति लागू होने तक आठ शराब की दुकानें थी। इनमें से 60 परसेंट दुकानें सरकारी और 40 परसेंट निजी थी। दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने 17 नवंबर को नई शराब नीति को मंजूरी दी। इसके तहत दिल्ली में शराब की सरकारी दुकानों को बंद कर दिया गया था। नई नीति को लागू करने के लिए दिल्ली को 32 जोन में बांटा गया था। हर जोन में 27 शराब की दुकानें थी। इन दुकानों का मालिकाना हक जोन को जारी किए गए लाइसेंस के तहत दिया गया था। हर वार्ड में दो से तीन वेंडर को शराब बेचने की अनुमति दी गई थी। वहीं उपराज्यपाल और दिल्ली के सीएम को सौंपी गई रिपोर्ट के अनुसार सिसोदिया ने उपराज्यपाल की मंजूरी के बिना शराब नीति में बदलाव किया, जैसे कि कोरोना महामारी के नाम पर एक सौ चौवालीस दशमलव छत्तीस करोड़ रुपए की टेंडर लाइसेंस फीस माफ करना। आरोप है कि उससे शराब ठेकेदारों को फायदा पहुंचा। रिपोर्ट में आरोप लगाया गया कि इससे मिली कमीशन का इस्तेमाल aam aadmi party ने पंजाब विधानसभा चुनाव में किया था। नई शराब नीति में तमाम खामियों के बाद चार महीने के भीतर ही नई शराब नीति को वापस ले लिया गया था। 17 अगस्त 2022 सीबीआई ने आबकारी नीति में सिसोदिया समेत तेरह अन्य लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की। एलजी वीके सक्सेना ने इसके बाद जांच के आदेश दिए। वहीं 19 अगस्त को सीबीआई ने मनीष सिसोदिया और आप के तीन अन्य सदस्यों के आवास पर छापा मारा और 22 अगस्त को ईडी सीबीआई से मामले की जानकारी लेती है और फिर मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज करती है। इसके बाद 30 अगस्त को सिसोदिया के पीएनबी में बैंक लॉकरों की तलाश ली गई और 27 सितंबर को आप प्रवक्ता विजय नायर की गिरफ्तारी की गई। वहीं 28 सितंबर को ईडी ने कथित दिल्ली शराब घोटाले के आरोपियों में शामिल शराब कारोबारी समीर महेंद्रू को भी गिरफ्तार किया था। इसके बाद 16 अक्टूबर को सीबीआई ने मनीष सिसोदिया से पहली बार 9 घंटे पूछताछ की। उन्होंने दावा किया था कि पूछताछ के दौरान उन पर aam aadmi party छोड़ने का दबाव बनाया गया। इसके बाद 10 अक्टूबर को सीबीआई ने अभिषेक बोइनपल्ली को गिरफ्तार किया। वह दक्षिण भारत के शराब कारोबारियों की पैरवी कर रहा था। और फिर 25 नवंबर को सीबीआई ने सात लोगों के खिलाफ चार्जशीट पेश की। इसमें मनीष सिसोदिया का भी नाम शामिल था। इसके अलावा 30 नवंबर को मनीष सिसोदिया के करीबी अमित अरोड़ा को भी गिरफ्तार किया गया था। ईडी ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी एलसी कलवकुंतला कविता को भी नामजद किया था। वहीं 14 जनवरी 2023 को डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के ऑफिस पर सीबीआई की रेड पड़ी और कंप्यूटर के साथ कई कागजात जब्त किया गया। इसके बाद 19 फरवरी को सीबीआई ने मनीष सिसोदिया को पूछताछ के लिए बुलाया, लेकिन वह नहीं गए। फिर 26 फरवरी को पूछताछ के लिए सिसोदिया सीबीआई ऑफिस पहुंचे। यहां उनसे आठ घंटे सवाल जवाब किए गए। इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। बताया जा रहा है कि ईडी ने ये छापेमारी दिल्ली के विवादित शराब नीति में घोटाले को लेकर की है। इससे पहले sanjay singh के करीबियों के यहां भी छापे पड़े थे। शराब घोटाले की चार्जशीट में भी sanjay singh का नाम था। बताया जा रहा है कि sanjay singh को कल रात महिला सशक्तिकरण पर एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए ताइवान जाना था, लेकिन सरकार ने उन्हें राजनीतिक मंजूरी जारी नहीं की, इसलिए वह उड़ान नहीं भर सके। प्रवर्तन निदेशालय ने अपने चार्जशीट में आरोप लगाया था कि शराब घोटाले के आरोपी व्यवसायी दिनेश अरोड़ा ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से उनके आवास पर मुलाकात की थी। इस बैठक में sanjay singh भी मौजूद थे। ईडी के सामने दिनेश अरोड़ा द्वारा दिए गए बयान के मुताबिक वह सबसे पहले एक कार्यक्रम में sanjay singh से मिला था। इसके बाद वह मनीष सिसोदिया के संपर्क में आया। सूत्रों का कहना है, यह दिल्ली चुनाव से पहले आप नेता द्वारा आयोजित एक फंड जुटाने का कार्यक्रम था। चार्जशीट के मुताबिक sanjay singh के कहने पर दिनेश अरोड़ा ने दिल्ली में आगामी चुनावों के लिए पार्टी फंड इकट्ठा करने के लिए कई रेस्तरां मालिकों से बात की। इतना ही नहीं, उसने बत्तीस लाख रुपए का चेक भी सिसोदिया को सौंपा। ईडी ने यह भी आरोप लगाया है कि sanjay singh ने दिनेश अरोड़ा का एक मुद्दा सुलझाया जो एक्साइज विभाग के पास लंबित था। वहीं दिल्ली बीजेपी आज सीएम अरविंद केजरीवाल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करेगी। बीजेपी की ओर से दिल्ली आईटीओ चौराहे पर होर्डिंग लगाए गए हैं। बीजेपी केजरीवाल के इस्तीफे की मांग करेगी। बीजेपी की ओर से लगाए गए पोस्टरों में लिखा है कि शराब घोटाले के सरगना केजरीवाल के साथी बने सरकारी गवाह, केजरीवाल इस्तीफा दो। आपको बता दें, इस मामले में आप प्रवक्ता रीना गुप्ता ने कहा कि sanjay singh लगातार पीएम मोदी और अडानी का मुद्दा उठा रहे थे। यही वजह है कि उनके आवास पर ईडी की रेड पड़ी है। उन्होंने कहा, पहले भी कुछ नहीं मिला था, आज भी कुछ नहीं मिलेगा। वहीं शिवसेना प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा, एनडीए में बीजेपी के एकमात्र सहयोगी ईडी, आईटी, सीबीआई हैं। इन एजेंसियों का अपनी विश्वसनीयता को कम करके सत्ता में बैठे लोगों के लिए एक उपकरण बन जाना कितनी बड़ी गिरावट है। हम sanjay singh के यहाँ छापेमारी की निंदा करते हैं। आपको बता दें कि आपके कई नेता ईडी और सीबीआई के रडार पर हैं। इससे पहले भी aam aadmi party के तमाम नेता जांच एजेंसियों के रडार पर आ चुके हैं। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पिछले साल मई में आप सरकार में मंत्री रहे सत्येंद्र जैन को भी गिरफ्तार किया था। हालांकि अभी वे बीमारी के चलते supreme court से अंतरिम जमानत पर है। हालांकि aam aadmi party के संयोजक अरविंद केजरीवाल अपने नेताओं को कट्टर ईमानदार बताते रहे हैं। दरअसल यह मामला दिल्ली सरकार की नई शराब नीति 2021-22 से जुड़ा हुआ है। दिल्ली सरकार ने 17 नवंबर 2021 से दिल्ली में नई एक्साइज पॉलिसी लागू की थी। नई शराब नीति के तहत शराब का कारोबार पूरी तरह से निजी हाथों में सौंप दिया गया और दिल्ली सरकार इससे पूरी तरह बाहर आ गई थी। दिल्ली सरकार ने एक्साइज पॉलिसी लाने को लेकर माफिया राज खत्म करने का तर्क दिया था। यह भी दावा किया गया था कि इससे सरकार के राजस्व में इजाफा होगा। दिल्ली में नई एक्साइज पॉलिसी लागू हुई तो नतीजे सरकार के दावों के ठीक उलट आए। कहां सरकार ने राजस्व बढ़ाने का दावा किया था और कहां नुकसान ही उठाना पड़ गया। 31 जुलाई 2022 को कैबिनेट नोट में सरकार ने माना कि भारी बिक्री के बावजूद रेवेन्यू का भारी नुकसान हुआ। नई एक्साइज पॉलिसी लागू होने के बाद राजस्व के नुकसान को लेकर दिल्ली सरकार आलोचनाओं के घेरे में आ गई। लेकिन इस नीति में गड़बड़ी का आरोप सबसे पहले लगाया केंद्र शासित प्रदेश के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने। मुख्य सचिव नरेश कुमार ने उपराज्यपाल वीके सक्सेना को रिपोर्ट दी। इस रिपोर्ट में मुख्य सचिव ने एक्साइज पॉलिसी में गड़बड़ी के साथ ही डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया पर शराब कारोबारियों को अनुचित लाभ पहुंचाने का आरोप लगाया। दिल्ली के एलजी ने मुख्य सचिव की रिपोर्ट के आधार पर 22 जुलाई 2022 को सीबीआई जांच की सिफारिश की थी। एलजी की सिफारिश के बाद सीबीआई ने केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू की। तमाम विवाद, आरोप प्रत्यारोप, राजस्व के नुकसान और सीबीआई जांच के बाद दिल्ली सरकार ने अपने कदम वापस खींच लिए थे और 1 सितंबर 2022 से पुरानी शराब नीति को वापस लागू कर दिया गया था। वहीं इस ईडी और सीबीआई के छापेमारी के बीच लालू यादव, तेजस्वी यादव और Rabri Devi समेत छह आरोपियों को जमानत मिली है। दरअसल आरोप है कि लालू यादव ने रेल मंत्री रहते हुए रेलवे में लोगों को नौकरी देने के बदले उनकी जमीन लिखवा ली थी। सीबीआई ने लैंड फॉर जॉब घोटाले के मामले में इसी साल 18 मई को केस दर्ज किया था। इस मामले में लालू, राबड़ी, तेजस्वी समेत 16 लोगों को आरोपी बनाया गया है। लैंड फॉर जॉब के केस में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव और उनके परिवार को बड़ी राहत मिली है। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू यादव, उनकी पत्नी Rabri Devi, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव को नियमित जमानत दे दी है। लालू राबड़ी समेत लैंड फॉर जॉब केस के छह आरोपियों ने जमानत के लिए कोर्ट में अर्जी दी थी। इसे स्वीकार करते हुए कोर्ट ने सभी छह आरोपियों को जमानत दे दी है। वहीं ईडी और सीबीआई के कार्यप्रणाली को लेकर supreme court ने प्रवर्तन निदेशालय को नसीहत देते हुए कहा है कि किसी भी मामले में बदला लेने जैसी कार्रवाई नहीं की जाए। कोर्ट ने सख्त होते हुए कहा कि जांच की प्रक्रिया पारदर्शी और निष्पक्ष होनी चाहिए। Supreme court real estate group M three M के डायरेक्टरों की याचिका पर सुनवाई कर रहा था। जस्टिस ए एस बोपन्ना और संजय कुमार की बेंच ने ईडी को लेकर यह बड़ी बात कही है। बता दें कि रियल एस्टेट कंपनी के दो डायरेक्टरों पंकज और बसंत बंसल को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में 14 जून को पूछताछ के लिए बुलाया था। इसके बाद उसी दिन उन्हें एक दूसरे केस में ईडी ने गिरफ्तार कर लिया था। दोनों ने पीएमएलए के सेक्शन 19 के तहत गिरफ्तारी को अवैध बताते हुए supreme court में याचिका फाइल की थी। उन्होंने यह भी कहा कि इस गिरफ्तारी में पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के आदेश को भी किनारे कर दिया गया। supreme court ने दोनों ही डायरेक्टरों को तत्काल रिहा करने का आदेश दे दिया है। कोर्ट ने कहा कि ईडी ने दोनों डायरेक्टरों को मौखिक रूप से ही गिरफ्तारी का कारण बता दिया। उन्हें इस मामले में कोई लिखित दस्तावेज भी नहीं दिया गया। बेंच ने कहा, इस रवैये से ईडी की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े होते हैं। यह तब और भी गंभीर मामला है जब एजेंसी को देश की आर्थिक सुरक्षा की जिम्मेदारी दी गई है। ईडी को किसी के साथ बदले की भावना से कार्रवाई करने की जगह पूरी पारदर्शिता और निष्पक्ष रवैये से काम करना चाहिए। कोर्ट ने यह भी कहा कि किसी आरोपी को गिरफ्तार करने के दौरान उसकी वजह की एक लिखित कॉपी सौंपनी जरूरी है। इसके अलावा लिखित कारणों के बुनियाद पर कोई भी आरोपी अपने वकील की मदद ले सकता है। यही नहीं, मैंने कल ही आपको बताया था कि समाचार पोर्टल न्यूज क्लिक से जुड़े परिसरों पर दिल्ली पुलिस ने ताबड़तोड़ छापेमारी की। दरअसल ये कार्रवाई 17 अगस्त को यूएपीए और आईपीसी की अन्य धाराओं के तहत दर्ज मामलों पर आधारित है। धारा एक सौ तिरपन ए, आईपीसी की धारा 120 बी की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है। न्यूज क्लिक के संस्थापक और प्रधान संपादक प्रबीर पुरकायस्थ को भी दिल्ली पुलिस स्पेशल सेल की टीम अपने साथ ले गए। न्यूज क्लिक के संस्थापक और editor in chief Prabir Purkayastha और उसके एचआर प्रमुख अमित चक्रवर्ती को गिरफ्तार कर लिया। वहीं इससे जुड़े पत्रकारों के 30 ठिकानों पर छापे मारे और उनमें से कुछ के मोबाइल, लैपटॉप समेत अन्य डिजिटल उपकरण और दस्तावेज जब्त कर लिए। जिन लोगों के घर छापेमारी की गई उनमें अभिसार शर्मा, उर्मिलेश, संजय राजोरा, भाषा सिंह, प्रबीर पुरकायस्थ, अनिंद्यो चक्रवर्ती, सोहेल हाशमी शामिल है। इसके साथ ही मुंबई स्थित तीस्ता तलवार के घर भी छापेमारी की गई और कई सामान जब्त किया गया। आपको बता दें कि न्यूयॉर्क टाइम्स में छपी रिपोर्ट के मुताबिक इन लोगों पर चीनी फंडिंग लेने का आरोप है और इस मुद्दा को लोकसभा में बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने उठाया था, जिसके बाद अनुराग ठाकुर ने भी इस पर कई सवाल खड़े किए और कहा कि चीनी फंडिंग में लिप्त लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए बने रहिए India Speaks Daily के साथ। धन्यवाद।